नमस्ते ऑल ऑफ यू। आज तक आप लोगों ने सीखा है कि कैसे हम ए, बी, सी और डी को बना सकते हैं signature में, लेकिन आज हम सीखेंगे वो पांच तरीके जिससे हम हमारा ई बना सकते हैं signature में। तो अगर आपका नाम ई से चालू होता है तो किस तरह से ई आप बना सकते हो। तो रूल नंबर वन, तो पहला रूल ये कहता है कि आप ये दोनों जो तरीके हैं ई के उसको इस्तेमाल कर सकते हो। पहला तरीका है इस तरह का ये, तो ये ई जो है जो आपको पर्दे पे दिखाई दे रहा है, ये ई इसको हम कहते हैं कल्चरली। तो अगर आप इस तरह का ई बनाते हो तो ये ई भी जायज है। ये ई दिखने में थोड़ा सा स्टाइलिश और अलग तरह का दिखता है और, अम, नॉन स्टैंडर्ड लगता है, लेकिन ये ई भी आप अपनी signature में बना सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये कल्चरल ई से काफी ज्यादा मशहूर है। इसके साथ इसके अलावा ये दूसरा ई भी आप बना सकते हो। तो ये दोनों ई को बनाना signature में मुनासिब है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी दिक्कत नहीं। तो चलिए सीखते हैं नंबर टू रूल। तो नंबर टू कहता है कि जब भी आप ई को बनाओ तो ई की जो स्टैंडिंग लाइन है वो सीधी की सीधी आनी चाहिए, उसमें किसी भी तरह का शेकीनेस नहीं आना चाहिए। इसको हम कहेंगे स्टैंडिंग लाइन। तो ये जो स्टैंडिंग लाइन है ई का, ये इस तरह से या इस तरह से या इस तरह से नहीं बनना चाहिए। ई का जब भी आप स्टैंडिंग लाइन बनाओ तो ई का लाइन एकदम सीधा आना चाहिए। तो ई को बनाते समय कभी भी स्टैंडिंग लाइन जो है वो आड़ा टेढ़ा तिरछा या शेकी या वेवी नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ जब आप ई की स्टैंडिंग लाइन को बना रहे हो तो आपका जो मोमेंटम चाहिए वो ऊपर से नीचे चाहिए, मतलब ये होता है स्ट्रोक नंबर वन जो ऊपर से नीचे की तरफ जाता है। तो ये हो गया रूल नंबर टू। अब रूल नंबर थ्री क्या कहता है? रूल नंबर थ्री कहता है कि आप जब ई बना रहे हो तो जब आप एक स्टैंडिंग लाइन बनाते हो उसके बाद जो आप हॉरिजॉन्टल लाइन बनाओगे वो हॉरिजॉन्टल लाइन कभी भी वो भी कर्वी या शेकी नहीं होना चाहिए। ये स्टैंडिंग लाइन है, इसके बाद जो आप वेवी लाइन बनाओगे तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन भी आपका वेवी या शेकी नहीं होना चाहिए, ये आड़ा तिरछा नहीं होना चाहिए। It has to be very very straight. तो ये कहता है रूल नंबर थ्री। अब रूल नंबर फोर क्या कहता है? रूल नंबर फोर कहता है कि जब भी आप ई को बनाओ तो ई का जो स्टैंडिंग लाइन है और जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसको आपको टच करना है। कहीं पे भी ऐसे नहीं होना चाहिए कि आपका ई और, अ, ई का जो स्टैंडिंग लाइन है और हॉरिजॉन्टल लाइन है वो टच नहीं हो रहा है। That is the rule number four कि यहाँ पे टच नहीं होना चाहिए।
अब इसके अलावा रूल नंबर फिफ्थ, पांचवा पॉइंट क्या कहता है? पांचवा पॉइंट कहता है कि जब आप ई बना रहे हो तो उस समय पे जो मिडल पोर्शन है, मिडल क्रॉस बार है, जैसे ये मिडल क्रॉस बार है, इसको अपने छोटा बनाना चाहिए और जो टॉप और बॉटम के क्रॉस बार है उसको अपने बड़ा बनाना चाहिए। तो बड़े छोटे का ये डिफरेंस है। और साथ ही साथ ये कॉमन सी बात है, मैंने ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो में बोला हुआ है कि जब भी आप signature बनाओ तो signature में कैपिटल जो है वो हमेशा आपके स्मॉल लेटर की तुलना में दो गुना या तीन गुना होना चाहिए। तो अगर आपका ई बन रहा है और ई के बाद कोई भी स्मॉल लेटर आता है तो उसकी तुलना में आपकी ई की हाइट ये डबल या ट्रिपल होनी चाहिए। तो ये थे पांच तरीके जिसके तहत आप अपने signature को जो ई से चालू होता है उसको बेहतर बना सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको ये सीखने में मजा आया तो कृपया इसको शेयर कीजिएगा उन लोगों के साथ जिनकी नाम ई से चालू होता है, और लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि हमारा हौसला हमेशा बढ़ता रहे आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। Thank you very much once again and let's meet in the next video to learn how to make the letter F. Till then, thank you very much and goodbye.